प्रिय शिक्षार्थियों, आप सभी का इस ऑनलाइन वीडियो लेक्चर्स में हार्दिक स्वागत है, अभिनंदन है। मैं Dr. Dinesh Singh, शिक्षा विद्या शाखा में सहायक निदेशक कम सहायक आचार्य के पद पर कार्यरत हूँ। आज हम लोग विश्वविद्यालय द्वारा संचालित एमए एजुकेशन कार्यक्रम के प्रथम प्रश्न पत्र MAED 101 शिक्षा के दार्शनिक एवं समाजशास्त्रीय परिप्रेक्ष्य के अंतर्गत इसकी प्रथम इकाई दर्शन का स्वरूप एवं विषय क्षेत्र पर चर्चा करेंगे, बातें करेंगे। दर्शन का स्वरूप एवं विषय क्षेत्र के अंतर्गत हम दर्शन के संप्रत्यय को, इसकी उत्पत्ति को, दर्शन के विषय क्षेत्र को जानेंगे कि दर्शन की उत्पत्ति कैसे हुई, दर्शन का क्या अभिप्राय है, दर्शन और फिलासफी में क्या अंतर है, दर्शन के विषय क्षेत्र क्या है, अध्ययन का क्षेत्र क्या है, इस विषय में आज हम लोग अध्ययन करेंगे। तो सर्वप्रथम हम इस इकाई में इस बात पर चर्चा करते हैं कि दर्शन की उत्पत्ति कैसे हुई। व्यक्ति विभिन्न प्रकार के वातावरण में रहता है और जिस वातावरण में रहता है उसको जानने का, समझने का प्रयास करता है, प्रयत्न करता है। यदि हम मनोविज्ञान की भाषा में प्रयोग करें तो हम कह सकते हैं कि व्यक्ति के मन में वातावरण को जानने की जो प्रवृत्ति होती है, जो स्वाभाविक प्रवृत्ति होती है, व्यक्ति के सामने का जगत वस्तुतः गतिमान होता है। मनुष्य स्वयं भी गतिशील है। व्यक्ति के मन में यह जिज्ञासा होती है कि वह इस जगत के लक्ष्य को जाने, कि इस जगत का क्या लक्ष्य है, जगत की उत्पत्ति कैसे हुई है, जगत को कौन संचालित कर रहा है और इसके साथ साथ वो अपने विषय में भी जानना चाहता है और इसके लिए आत्मविश्लेषण करके अपने विषय में ही नहीं ज्ञान प्राप्त करता, बल्कि उसे यह भी पता चलता है कि वो कौन है, इस संसार में क्यों आया है और कैसे आया है, ये ढूँढने का भी वो प्रयास करता है। व्यक्ति यह भी जानने का प्रयास करता है कि यह सृष्टि की उत्पत्ति कैसे हुई, सृष्टि की योजना क्या है, और इन सब रहस्यों को जानने के लिए वो आश्चर्य में डूब जाता है। वो देखता है कि बाह्य दुनिया के साथ साथ उसके अंदर भी एक ऐसी दुनिया है जिसका महत्व उस बाह्य दुनिया से कहीं अधिक है। अधिक नहीं तो कम तो है ही नहीं। और इस आंतरिक दृष्टि का महत्व जानने के लिए भी वो प्रयास करता है और अपनी जिज्ञासाओं की पूर्ति के लिए प्रयास करता है। एक विश्व प्रसिद्ध दार्शनिक हुए प्लेटो। प्लेटो का कहना है कि दर्शन का जो जन्म हुआ है वो आश्चर्य, कौतूहल व जिज्ञासा के कारण ही हुआ है। परंतु कुछ अन्य दार्शनिक भी ऐसे हैं जो इससे भिन्न मत रखते हैं और वह दार्शनिक मानव मन में व्याप्त संदेह को दर्शन का जनक मानते हैं। उनका मानना है कि जो दर्शन है, इसका जो जन्म हुआ है, वो जो मानव मन में संदेह व्याप्त हैं, उन संदेहों को जानने के लिए, रहस्यों को जानने के लिए ही दर्शन का जन्म हुआ है और उन संदेहों को जानने के लिए वो कुछ प्रमाण एकत्रित करता है। उन प्रमाणों के आधार पर उन संदेहों का निराकरण करता है। प्रसिद्ध दार्शनिक डेकार्ट ने संदेह भावना को हुई दर्शन की जननी माना। डेकार्ट कहता है कि दर्शन का जन्म संदेह की भावना से ही उत्पन्न हुआ है। इसी डेकार्ट को आधुनिक पश्चिमी दर्शन का जनक माना जाता है। उसने प्रत्येक बात पर संदेह व्यक्त करते हुए प्रमाण ढूंढना चाहा और उस प्रमाण के आधार पर अंतिम निष्कर्ष तक पहुंचना चाहा और सत्य को जानना चाहा। इन्हीं प्रमाण के आधार आधार पर हम अंतिम सत्य को जानते हैं।
इसके साथ साथ कुछ अन्य दार्शनिकों ने दर्शन की उत्पत्ति को मनुष्य की जिज्ञासा या संदेह भावना न मानकर उसकी मानसिक अशांति को माना है। व्यक्ति के मन में, मनुष्य के मन में जब बेचैनी होती है और उसका जीवन विभिन्न कारणों से जरा, रोग, मरण आदि से दुखी होकर उदासीन होने लगता है तो जीवन की समस्याओं का समाधान ढूँढने का प्रयास करता है। और यही जो प्रयास करता है, समस्याओं ढूँढने का प्रयास करता है, वहीं से दर्शन का प्रारंभ हो जाता है। उसी को दर्शन कहा जाता है। जैसे महात्मा बुद्ध थे, गौतम बुद्ध ने को जब विभिन्न प्रकार के दुखों के कारण मन में अशांति हुई, असंतोष का अनुभव हुआ, तो एक दर्शन का प्रादुर्भाव हुआ। इस प्रकार से हम देखते हैं कि दर्शन का प्रादुर्भाव, दर्शन की उत्पत्ति के विषय में विभिन्न मत हैं, अनेक मत हैं। किसी ने दर्शन की उत्पत्ति संदेह से माना, किसी ने दर्शन की उत्पत्ति नैराश्य से माना, किसी ने दर्शन की उत्पत्ति आश्चर्य से माना, किसी ने उदासीनता को दर्शन की उत्पत्ति माना। इस प्रकार से हम देखते हैं कि जब मनुष्य के मन में संदेह होता है, आश्चर्य होता है, जिज्ञासा होती है, अशांत की भावना होती है और विभिन्न प्रकार की समस्याएँ आती हैं, तो उन समस्याओं के समाधान के लिए हम एक चिंतन करते हैं, तार्किक चिंतन करते हैं और यही तार्किक चिंतन, यही तार्किक विश्लेषण जो समस्याओं के समाधान के लिए हम तार्किक विश्लेषण करते हैं, उसी को दर्शन कहा जाता है। अगर हम इसकी शाब्दिक अर्थ में जाएं दर्शन की, तो दर्शन शब्द दृश्य धातु से बना है। दृश्य धातु जिसका अर्थ होता है देखना, इसमें लिट प्रत्यय लगाने से दर्शन की उत्पत्ति होती है, दर्शन शब्द बनता है। उपनिषदों में सत्य का दर्शन करने के लिए कहा गया है और वहाँ पर दृश्य धातु का ही प्रयोग किया गया है, अर्थात जिसको देखा जाए, जिस ज्ञान को देखकर प्राप्त किया जाए, जो विश्वसनीय हो, जो तार्किक विश्लेषण पर आधारित हो, उसको हम दर्शन कहते हैं। अगर हम इसके जो पाश्चात्य अभिप्राय है, इसके अंग्रेजी शब्द पर जाते हैं तो ये फिलासफी दर्शन का अंग्रेजी रूपांतरण है फिलासफी। और फिलासफी दो शब्दों से बना हुआ है। ये यूनानी शब्द है, ग्रीक भाषा का शब्द है। फिलासफी दो शब्दों से मिलकर बना है, वो है फिलास और सोफिया। फिलासफ का अर्थ होता है प्रेम या अनुराग, और दूसरा शब्द जो इसका है सोफिया, उसका अर्थ होता है ज्ञान, विद्या। इस प्रकार से फिलासफी शब्द का शाब्दिक अर्थ जो निकल कर आता है वो है विद्या के प्रति अनुराग, ज्ञान के प्रति प्रेम। हेरोडोटस ने भी इसी रूप में फिलासफी का प्रयोग किया है और हेरोडोटस ही ऐसा एक दार्शनिक था जिसने सबसे पहले पहले फिलासफर शब्द का प्रयोग किया था। इस प्रकार से हमने देखा कि दर्शन का क्या अभिप्राय है और जो पाश्चात्य देश यूनान में फिलासफी का क्या अभिप्राय है। अब हम इन दोनों में क्या अंतर है, दर्शन और फिलासफी में क्या अंतर होता है, इसको भी समझने का प्रयास करेंगे। वस्तुतः दर्शन और फिलासफी दोनों शब्दों को एक दूसरे के पर्यायवाची के रूप में प्रयोग किया जाता है। दर्शन हिंदी शब्द है और फिलासफी अंग्रेजी शब्द है, जो कि लैटिन भाषा के फिलास धन सोफिया से बना हुआ है। परंतु जब हम गहनता से विचार करते हैं, गहनता से इन दोनों शब्दों पर दृष्टि डालते हैं, तो हमको इन दोनों के मध्य अंतर नजर आता है। फिलासफी में वो संपूर्णता परिलक्षित नहीं होती है जो दर्शन में है। दर्शन में विद्या या ज्ञान के प्रति केवल अनुराग ही नहीं है, जबकि फिलासफी में विद्या के प्रति अनुराग, प्रेम, लगाव को परिलक्षित करता है। क्योंकि दर्शन के अंतर्गत अनुराग के साथ-साथ उसमें भाव भावना का प्रत्यय भी निहित होता है और ये मानसिक पक्ष की तीनों प्रक्रियाओं, चाहे वो ज्ञान हो, कर्म हो, भाव हो, इन तीनों पक्षों को समाहित किए हुए है। सत्य का साक्षात करना, सत्य की खोज करना दर्शन है।
सत्य का अन्वेषण करना दर्शन है। ज्ञान और क्रिया साथ साथ चलते हैं। जब हम प्रयत्न करके सत्य का साक्षात दर्शन करते हैं, तब सत्य और ज्ञान से प्रेम अवश्य होता है, अनुराग भी होता है। परंतु जो पश्चिम का शब्द फिलासफर है, फिलासफी है, वो बिना किसी लक्ष्य को निर्धारित किए हुए विचार करना प्रारंभ कर देता है। जबकि जो भारतीय शब्द दर्शन है, ये लक्ष्य को निर्धारित करके उसके विषय में चिंतन करता है, तर्क करता है। यही दर्शन और फिलासफी में अंतर होता है। अभी हम लोगों ने दर्शन की और फिलासफी में अंतर को जाना, दर्शन की उत्पत्ति को जाना। अब हम कुछ जो दार्शनिक हैं उनकी परिभाषाओं को जानने का प्रयास करेंगे, उससे हमको दर्शन की संप्रत्यय की और अधिक स्पष्टता होगी, हम उसके अभिप्राय को और अधिक समझ सकेंगे। प्राचीन काल में किसी भी प्रकार के चिंतन को दर्शन कहा जाता था, परंतु जैसे जैसे ज्ञान के क्षेत्र में वृद्धि हुई, विभिन्न अनुशासन, विभिन्न विषयों का जन्म हुआ, तब दर्शन को दर्शन शास्त्र की संज्ञा दे दी गई और ये एक विषय के रूप में हमारे सामने आया है। उपनिषद काल में भी दर्शन को सत्य की खोज के रूप में माना जाता था। अंतिम सत्य की खोज में हमें ब्रह्मांड के स्वरूप, इसके कर्ता, इसके उपादान कारण पर विचार करना पड़ा। दार्शनिकों ने सबसे अधिक जो विचार किया है वो आत्मा क्या है, परमात्मा क्या है, जीव क्या है, ईश्वर क्या है, सत्य क्या है, जगत क्या है, इन्हीं सब तत्वों को लेकर के दर्शन के अंतर्गत विचार किया गया। सर्वपल्ली राधाकृष्णन ने दर्शन को परिभाषित करते हुए कहा है कि दर्शन सत्य के स्वरूप का तार्किक विवेचन है। Philosophy is a logical inquiry into the nature of reality. अर्थात जो सत्य है उसको हम तर्क के द्वारा चिंतन करें, तर्क करें और उसकी विवेचना करके एक निष्कर्ष पर पहुंचें, यही दर्शन है।
प्लेटो ने दर्शन को परिभाषित करते हुए कहा है कि पदार्थों के सनातन स्वरूप का ज्ञान प्राप्त करना ही दर्शन है। अर्थात जो हमारे सनातन स्वरूप में पदार्थ विद्यमान है, पूर्व में विद्यमान है, उन सब का ज्ञान प्राप्त करना ये दर्शन है। प्लेटो के शिष्य अरस्तु ने दर्शन को परिभाषित करते हुए कहा है कि दर्शन एक ऐसा विज्ञान है जो परम तत्व के यथार्थ स्वरूप की जांच करता है। Philosophy is the science which investigates the nature of being as it in self. अर्थात दर्शन को उसने एक विज्ञान की श्रेणी में रखा है और यह माना है कि जो हमारा यथार्थ स्वरूप है, जो वास्तविक स्वरूप है, उसका हम वैज्ञानिक पद्धति से अध्ययन करके, परीक्षण करके जो हमको परम तत्व मिलता है, सत्य मिलता है, वही दर्शन है। जर्मन के प्रसिद्ध दार्शनिक कांट महोदय ने दर्शन को केवल ज्ञान शास्त्र के रूप में परिभाषित किया है और कहा है, philosophy is the science and criticism of cognitions. दर्शन बोध क्रिया का विज्ञान है और उसकी आलोचना है। फिस्टे महोदय ने तो दर्शन को विज्ञान ही मान लिया है। उन्होंने कहा कि philosophy is the science of knowledge, जो दर्शन है वो ज्ञान का विज्ञान है। काम्टे तो इसको विज्ञानों का विज्ञान से भी बढ़ करके मानता है कि ये विज्ञानों का विज्ञान है। Philosophy is the science of science. इसी प्रकार से हर्बर्ट स्पेंसर ने भी दर्शन को विज्ञान का समन्वय एवं विश्वव्यापक विज्ञान माना है। इस प्रकार ने हमने देखा कि दर्शन सनातन स्वरूप को ज्ञान प्राप्त करने का माध्यम है। सनातन स्वरूप का चिंतन ही दर्शन है और ये विज्ञान है। इसमें जो चिंतन होता है उसमें वैज्ञानिक पद्धति का भी अनुसरण किया जाता है। अगर हम इन सभी परिभाषाओं को निष्कर्ष रूप में अगर दर्शन की परिभाषा देना चाहते हैं तो हम कह सकते हैं कि दर्शन जो भौतिक हो चाहे आध्यात्मिक उपलब्धियाँ हों, उनके विषय में तार्किक विवेचन करके सत्य तक पहुंचना, वास्तविकता तक पहुंचना ही दर्शन है। अगर हम दर्शन शास्त्र की बात करें तो दर्शन शास्त्र को हम ज्ञान की एक ऐसी शाखा के रूप में परिभाषित कर सकते हैं जिसमें यह संपूर्ण ब्रह्म में जो अंतिम सत्य है, मानव का वास्तविक स्वरूप है, सृष्टि है, सृष्टा है, आत्मा है, परमात्मा है, जीव, जगत, ज्ञान, अज्ञान करने के साधन, मनुष्य के क्या करने योग्य है, क्या अकरणीय है, इन सभी का तार्किक विवेचन ही दर्शन कहलाता है। इस प्रकार से हमने दर्शन के शाब्दिक अर्थ, दर्शन के भारतीय प्रत्यय, दर्शन के पाश्चात्य प्रत्यय एवं दर्शन की विभिन्न परिभाषाओं के आधार पर दर्शन के संप्रत्यय को समझा। अब हम लोग यह समझने का प्रयास करते हैं कि दर्शन के अंतर्गत क्या-क्या अध्ययन किया जाता है, इसकी विषय वस्तु क्या है, इसका अध्ययन क्षेत्र क्या है। अगर हम देखें तो दर्शन के अध्ययन क्षेत्र या विषय क्षेत्र को हम मुख्य रूप से तीन भागों में वर्गीकृत करके अध्ययन करते हैं। पहला तत्वमीमांसा, मेटाफिजिक्स, दूसरा ज्ञान मीमांसा, इपिस्टेमोलॉजी और तीसरा आचार्य मीमांसा, एथिक्स या मूल्य मीमांसा, एक्सियोलॉजी। अब हम तत्व मीमांसा के अंतर्गत किन किन बातों का अध्ययन किया जाता है, इस बात पर हम लोग चर्चा करेंगे। तत्व मीमांसा एक तरह से दर्शन का आधार है, दर्शन की आधारभूत है। तत्व मीमांसा का क्षेत्र बहुत ही व्यापक है। इसके अंतर्गत हम मुख्य रूप से तीन चीज़ों का अध्ययन करते हैं कि जगत क्या है, आत्मा क्या है और ईश्वर क्या है। जगत की उत्पत्ति कैसे हुई, क्या इस जगत का निर्माण ईश्वर ने किया है या इस जगत का निर्माण स्वयं हुआ है, इस जगत का विकास हुआ है या निर्माण हुआ है, ईश्वर क्या है, ईश्वर को मनुष्य ने बनाया है या मनुष्य को ईश्वर ने बनाया है, ईश्वर की क्या सत्ता है, आत्मा क्या है, आत्मा अजर है, अमर है, आत्मा एक है, अनेक है, आदि विषयों का अध्ययन हम तत्व मीमांसा के अंतर्गत ही करते हैं और इन सभी बिंदुओं को तार्किक विवेचन करते हैं। दूसरा बिंदु हमारा ज्ञान मीमांसा है। ज्ञान मीमांसा के अंतर्गत हम मानव की बुद्धि क्या है, ज्ञान प्राप्त करने के स्रोत क्या हैं, ज्ञान प्राप्त करने के साधन क्या हैं और ज्ञान प्राप्त करने की विधियां क्या हैं, किस प्रकार से हम ज्ञान को प्राप्त करते हैं, कहाँ से ज्ञान प्राप्त करते हैं, इन बातों का अध्ययन हम ज्ञान मीमांसा के अंतर्गत करते हैं। तीसरा आचार मीमांसा या मूल्य मीमांसा। आचार मीमांसा का उद्देश्य साधनों, मूल्यों, मान्यताओं और आदर्शों की खोज करना, उनकी व्याख्या करके क्या करणीय है, क्या अकरणीय है, क्या करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए, क्या उपयुक्त है, क्या उचित है, क्या अनुचित है का अध्ययन हम आचार मीमांसा के अंतर्गत करते हैं। जब हम तत्व मीमांसा के अंतर्गत आत्मा का अध्ययन करते हैं तो उसमें जानने का प्रयास करते हैं आत्मा क्या है, जीव क्या है, शरीर का आत्मा से क्या संबंध है। इसी प्रकार से जब हम ईश्वर के संबंध में विचार करते हैं तो ये जानने का प्रयास करते हैं ईश्वर है भी कि नहीं है, अगर है तो इसके क्या प्रमाण हैं, कैसे ये सत्य सिद्ध हो कि ईश्वर है, ईश्वर एक है या अनेक है।
ईश्वर का स्वरूप कैसा है, इन्हीं बातों का हम अध्ययन करते हैं। इसी प्रकार जगत की उत्पत्ति कैसे हुई, जगत का निर्माण कौन करता है, अपने आप निर्माण होता है जगत का या ईश्वर निर्माण करता है, जगती, जगत का निर्माण प्रकृति के द्वारा होता है या मानव के द्वारा होता है, जगत की जो व्यवस्था है उसका संचालन कौन करता है, जगत नित्य है अनित्य है, इन बातों का अध्ययन हम तत्व मीमांसा के अंतर्गत ही करते हैं। इस प्रकार हमने देखा कि दर्शन का क्षेत्र बहुत ही विस्तृत है। एक सीमा में हम दर्शन को नहीं बांध सकते हैं। ज्ञान की प्रत्येक शाखा, चाहे वो कोई भी शाखा हो, शिक्षा हो, समाज हो, राजनीति हो, अर्थशास्त्र हो, हिंदी हो, कला हो, प्रत्येक क्षेत्र में दर्शन का दखल है। यहाँ तक कि विज्ञान भी है, वहाँ भी दर्शन का दखल है। बिना दर्शन के विज्ञान आगे नहीं बढ़ सकता है। इसलिए प्रत्येक विषय में उस विषय के जो दार्शनिक होते हैं उनका अपना विचार होता है। कुछ विषय तो दर्शन के विभाग के रूप में भी स्वीकृत है, जैसे शिक्षा दर्शन, धर्म दर्शन, सामाजिक दर्शन, राजनीतिक दर्शन, इतिहास दर्शन आदि। इस प्रकार हम देखते हैं कि मानव जीवन का कोई भी ऐसा क्षेत्र नहीं है जो दर्शन के अंतर्गत ना आता हो, दर्शन की अध्ययन का क्षेत्र ना हो। मानव जीवन का प्रत्येक क्षेत्र दर्शन की विषय वस्तु है, अध्ययन की वस्तु है। दर्शन की, जैसे कि हमने चर्चा की कि मानव जीवन का कोई ऐसा क्षेत्र नहीं है जिसमें दर्शन की उपयोगिता न हो, दर्शन की आवश्यकता न हो। अगर हम कहें कि बिना दर्शन के मानव जीवन चल ही नहीं सकता है, मानव जीवन गतिशील हो ही नहीं सकता है, तो ये अतिशयोक्ति नहीं है।
दर्शन की आवश्यकता हमको जीवन को उपयोगी बनाने के लिए बहुत ही अधिक है। भारतीय एवं पाश्चात्य दोनों विचारों के अनुसार दर्शन की जो आवश्यकता है, सर्वप्रथम जो दर्शन की आवश्यकता है, वो जीवन के लिए होती है। व्यक्ति अपने जीवन की विभिन्न घटनाओं को याद करके आगे आने वाली घटनाओं के लिए लाभ उठाता है, अपनी समस्याओं का समाधान करता है। उसके दैनिक जीवन में जो समस्याएँ आती हैं, उनका वो समाधान करता है। दूसरी उपयोगिता अर्थव्यवस्था की दृष्टि से है। दर्शन का एक रूप हमें अर्थव्यवस्था के रूप में भी मिलता है, जिसको हम आर्थिक चिंतन कहते हैं। आर्थिक क्रियाओं पर किसका नियंत्रण हो, कैसे उनको मितव्ययी बनाया जा सके, राष्ट्रीय योजनाओं को कैसे लागू किया जा सके, इन सब में दर्शन का ही एक आधार होता है। अगली उपयोगिता जो हमें राजनीतिक व्यवस्था के रूप में है, ये दर्शन ही है, ये दार्शनिक चिंतन ही है जो हमें विभिन्न प्रकार की राजनीतिक व्यवस्थाओं के लिए अभिप्रेरित करता है, विभिन्न प्रकार की राजनीतिक व्यवस्थाओं को संचालित करने के लिए एक मार्ग प्रशस्त करता है। राजनीति के क्षेत्र में राजनीतिक व्यवस्था को लागू करने में भी दर्शन की बहुत बड़ी उपयोगिता है। शिक्षा की दृष्टि से तो दर्शन बहुत ही उपयोगी है, बहुत ही महत्वपूर्ण है। शिक्षा का कोई ऐसा क्षेत्र नहीं है जिसमें दर्शन का दखल न हो, चाहे वो शिक्षा के उद्देश्य का निर्धारण हो, चाहे पाठ्यक्रम का निर्धारण हो, शिक्षण विधियों का अनुशासन कैसा होगा, विद्यालय का स्वरूप क्या होगा, ये सारी बातें हमको दर्शन से ही प्राप्त होती हैं। इस प्रकार हमने देखा आज के इस वीडियो लेक्चर में कि दर्शन की उत्पत्ति कैसे हुई, दर्शन का संप्रत्यय क्या है, दर्शन की परिभाषाओं के विषय में भी जाना और दर्शन का जो विषय का क्षेत्र है, दर्शन की जो आवश्यकता है, इसके विषय में आज हम लोगों ने अध्ययन किया, चर्चा की, परिचर्चा की। मुझे विश्वास है कि ये वीडियो चर आप सभी के लिए आप सभी शिक्षार्थियों के लिए उपयोगी होगा। अगले वीडियो लेक्चर में हम पुनः मिलेंगे और उसमें इसी प्रश्न पत्र के MAED 101 के प्रश्न पत्र के दूसरी इकाई, शिक्षा क्या है, शिक्षा का स्वरूप क्या है, इसके विषय में हम लोग अध्ययन करेंगे। आप सभी लोगों को बहुत बहुत धन्यवाद। आपने मेरे इस लेक्चर में सहभागिता की, ध्यान से सुना। पुनः आपको सभी को बहुत बहुत धन्यवाद।